Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Learn With Khwahish. तो आज की इस video में आपके साथ शेयर कर रही हूँ class nursery second term exam preparation worksheet. ये जो worksheet है ये nursery क्लास के बच्चों के लिए है, लेकिन आपका बच्चा प्री nursery में है तो भी आप उनके साथ ये preparation worksheet share कर सकते हैं। इससे पहले अब मैंने अपने channel पे English और math की preparation worksheet share की है, आप जाके channel पे देख सकते हैं। ये जो video की लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूँगी, आप वहाँ से जाके भी चेकआउट कर सकते हैं। preparation worksheet ही क्यों? क्योंकि मेरा ऐसा मानना है, मेरा ऐसा एक्सपीरियंस है कि जब आप बच्चों के साथ preparation worksheet पहले शेयर करते हो, then जब बच्चा exam अटैम्प्ट करता है या आप उनके साथ exam पेपर आप प्रैक्टिस करते हो तो बच्चे में बहुत ही अच्छा इंप्रूवमेंट आता है preparation worksheet practice करने से, कि बच्चे सारे क्वेश्चन को खुद अटैम्प्ट कर पाते हैं, उन्हें हेल्प की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो आप उनके साथ ज़रूर से ज़रूर practice worksheet share करें और जब भी आप उन्हें preparation worksheet बना के दें या practice worksheet बना के दें तो आप उन्हें exam के फॉर्म में दें, क्योंकि बच्चे को ऐसे exam अटैम्प्ट करने होते हैं ऐसे क्वेश्चन के साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है चित्र देखकर लिखो। यहाँ पर अक्षर दिया हुआ है, बच्चे को क्या करना है, देख के लिखना है। nursery में बेसिकली फोकस होता है कि स्वर को सिखाना है, लेकिन यहाँ पर अभी क्या करना है, बच्चों को व्यंजक भी स्टार्ट करना करना है। तो यहाँ का से क्या तक बच्चों को देखकर क्या करना है, लिखना है। लिखो बेटा। तो इस तरीके से आप उन्हें करने को दीजिए। अगली worksheet है हमारी चित्र देखकर वर्ण लिखो। यहाँ पर बच्चे को क्या करना है, चित्र देखना और पहला वर्ण लिखना है। लिखो बेटा।
आई आई से ऐनक।
इस तरीके से बच्चों को आप करने के लिए दीजिए। अगली जो worksheet है हमारी वो है खाली जगह भरो। यहाँ आ से लेके आ के बीच में आपको देना है, जहाँ बच्चों को क्या करना है, फिल करना है। बच्चा करो बेटा।
आ से अनार, ए से एड़ी, ऐ से
इस तरीके से आप खाली जगह भरने को दें। अगली worksheet है चित्र देखकर सही अक्षर पे गोदा लगाओ। यहाँ पे क्या करना है, बच्चों को चित्र देखना है, सही अक्षर पे क्या करना है, गोदा लगाना है। ये कौन सा चित्र है बेटा,
ए से एड़ी।
गोदा लगाओ। आगे चित्र को देखो, गोदा लगाओ सही अक्षर पे। तो इस तरीके से बच्चों को आप करने के लिए दीजिए worksheet, जहाँ पर बच्चे चित्र देखेंगे और सही अक्षर पे गोदा लगाएंगे। यहाँ पर मैंने व्यंजक भी शुरू कर दिया है, क्योंकि बच्चों को nursery में ही कुछ व्यंजक भी सिखाए जाते हैं। जितना भी बच्चा लास्ट ईयर तक या जब एनुअल exam होते हैं वहाँ तो जितना बच्चा सीख पाता है व्यंजक वो भी सिखाते हैं, बट मोस्टली प्रैक्टिस की जाती है स्वर की ही। तो हमारी जो नेक्स्ट worksheet है, हमारी जो अगली worksheet है वो है मिलान करो। यहाँ बच्चे को क्या करना है, चित्र को सही अक्षर से मिलान करना है। तो बेटा चित्र देखो, अक्षर से मिलाओ।
का से कमल, आ से अनार, ऐ ऐ से ऐनक, ई से इमली। बड़े आ से आम।
आप इस तरीके से उन्हें मिलान करने वाली worksheet करें। अगला worksheet है अलग अक्षर पे गोला लगाओ। यहाँ पे क्या करना है बच्चों को, जो अक्षर अलग है यानी जो अलग है इस लाइन में उस पर क्या करना है, बच्चे को गोला लगाना है। बेटा लगाओ यहाँ पे।
का एक यहाँ पर का का है, इसमें ये अलग है।
ओके,
यहाँ पर है,
ओके, आगे
यहाँ पर घाघरी घाघरी है और ये गा हो गया।
गा गमला। इस तरीके से बच्चा क्या करेगा, अक्षर को पहचानेगा, उसे करेगा। अगली जो worksheet है वो है अगला अक्षर लिखो, यानी बाद वाला अक्षर यहाँ पर लिखना है। छोटा सा नार के बाद क्या आएगा बेटा, लिखो।
बड़े से आम। नख। ओ से ओखली, औ से औरत, अंग से अंगूर, अंग से अंगूर।
इस तरीके से आप बच्चे को कराइए। अगला worksheet है आ से लेके आ तक लिखो। यहाँ पर बच्चे को क्या करना है, आ से लेके आ तक लिखना है। चलो बेटा लिखो, बोल बोल के लिखना।
आ से अनार। एक छोटे उ से उल्लू, बड़े उ से ऊन, री से ऋषि।
तो आप बच्चे को ऐसे आ से आ तक की प्रैक्टिस करवाइए, अभ्यास करवाइए। अगला जो हमारा ला-, आखिरी worksheet है, सही अक्षर पे गोला लगाओ। ये किस चीज़ का चित्र है बेटा?
गमला।
गमला, यानी गा से शुरू होता है। गा अक्षर पे गोला लगाओ। जहाँ जहाँ बच्चा गा देखेगा वहाँ पे उसे क्या करना है, गोला लगाना है या घेरा लगाना है। तो गा से गमला, जहाँ भी आपको गा दिख रहा है सर्कल करो। तो इस तरीके से बच्चों को आप अलग चित्र के लिए, अलग-अलग चित्र के लिए, अलग अक्षर के लिए ये अभ्यास आप करने को दे सकते हैं। और भी सर्च करो। तो आज की ये video आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताएं। सारी worksheet आप बच्चों के साथ ज़रूर से ज़रूर प्रैक्टिस करें और video आपको अच्छी लगती है और आपके लिए हेल्पफुल होती है तो प्लीज़ इस video को लाइक करना। चैनल पे नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि आने वाले latest video की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।